हाँ शिखर, मैंने रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया। तो देखिए आज रिकॉल कर लेते हैं, जो भी थ्योरम्स हम पढ़ने थे हमें वो हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, ठीक है। पूरा का पूरा थ्योरम ये फिनिश हो चुका है, एक बार ओवरलुक देख लेते हैं and then will discuss about the exercise 10.5 and miscellaneous exercise, ठीक है। मिसलेनियस में एक्सरसाइज जो है वो 10.6 है। इसके क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन मैंने पिक किए हुए हैं, बाकी आप खुद से ही बनाइएगा क्योंकि सिर्फ मेरे बनाने से नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो देखिए थ्योरम्स को एक बार जल्दी से रिकॉल कर लेते हैं। क्या थ्योरम देखा था हमने 10.3 में? हमने देखा था कि the perpendicular from the centre of a circle to a chord bisect the chord, ठीक है। अगर अगर Circle के किसी कॉर्ड पर अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो तो परपेंडिकुलर उस कॉर्ड को टू इक्वल हाफ में डिवाइड करेगा। ये सिंपल सा टर्मिनोलॉजी है यहाँ पर। थ्योरम 10.4 में हमने देखा था कि उसी का कन्वर्ज कि कोई भी लाइन जो सेंटर से पास कर रही हो और आपके कॉर्ड को बाइसेक्ट कर रहा हो तो वो लाइन जो है कॉर्ड पर परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। 10.5 में हमने देखा था कि थ्री पॉइंट से, और वो तीनों पॉइंट कैसे होने चाहिए, नॉन कोलिनियर होने चाहिए। तो थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट से सिर्फ और सिर्फ एक Circle पास कर सकता है। <coughs> नेक्स्ट थ्योरम 10.6 था कि equal chords of a circle are equidistant from the circle, from the centre, sorry. क्या देखा था हमने कि अगर कोई दो कॉर्ड है, क्या है, कोई दो कॉर्ड है और दोनों कॉर्ड का लेंथ इक्वल है, दोनों कॉर्ड का लेंथ इक्वल है, तो उससे सेंटर की दूरी भी उसकी क्या होगी, इक्वल होगी, यही कह रहा था। इसका कन्वर्ज है थ्योरम 10.7। दूसरी तरह से हम कह सकते हैं कि अगर दो कॉर्ड, अगर दो कॉर्ड जिनके सेंटर से जो डिस्टेंट है वो क्या है, सेम है, तो दोनों कॉर्ड इक्वल लेंथ के होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट थ्योरम, थ्योरम 10.8, थ्योरम 10.8 आपको ध्यान होना चाहिए, हमने इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखा था, एमआई के कैटेगरी में रखा था, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ये बेसिकली कहता है कि अगर आप कोई एक कॉर्ड लेते हो या कोई एक आर्क लेते हो, ठीक है, कोई एक आर्क कंसीडर करते हो, तो वो आर्क जो है सेंटर पे जितना एंगल बनाएगा वो उसके रिमेनिंग पार्ट में बने एंगल का क्या होगा, दुगना होगा। रिमेनिंग पार्ट का मतलब कि अगर मान लीजिए ये हमने कॉर्ड पीक्यू लिया है, ये तो इससे सेंटर पे जो दूरी ये जो एंगल बन रहा है, ठीक है, ये कॉर्ड लिया था। सपोज़ करें कि इस कॉर्ड का नाम P है और इस कॉर्ड का ये PQ chord है या PQ arc है तो इस आर्क के रिमेनिंग पार्ट पर अगर हम कोई कोई पॉइंट लेते हैं, कोई भी पॉइंट लेते हैं तो ये जो एंगल बना है, सपोज़ कीजिए कि ये ये O हो गया और ये A हो गया तो एंगल PAQ जो होगा ये आधा होगा इस वाले सेंटर पर बने एंगल का। या हम कहेंगे कि सेंटर का एंगल दो गुना होगा, यानी कि एंगल पी ओ क्यू जो होगा ये दो गुना होगा, टू टाइम्स होगा एंगल पी ए क्यू के। ये हम लोगों ने देखा था थ्योरम 10.8 में। थ्योरम 10.9 कहता था कि अगर आपने सेम सेगमेंट में सेम सेगमेंट में दो एंगल्स बनाए हैं किसी Circle में, तो दोनों एंगल इक्वल होने चाहिए। तो angles in the same segment of a circle are equal. फिर उसका अपोजिट है कि कि भाई अगर सेम सेगमेंट में अगर एंगल्स इक्वल हो तो हम कहेंगे कि वो चारों पॉइंट Circle पे लाई कर रहे होंगे। ये है थ्योरम 10.10। थ्योरम 10.11 हमने साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के रिगार्डिंग कॉन्सेप्ट देखा था। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसको होता, किसको कहते थे, कौन बताएगा? फराज, अनम्यूट योरसेल्फ एंड बताइए तो किसको बोलते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल? फराज?
Yes sir.
हाँ, साइक्लिक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसको बोलेंगे?
सर नहीं पता।
एवरीवन रेज your hand, कौन कौन बता सकता है? अनुष्का आप बताओ। Anushka unmute yourself.
Yes, sir.
हाँ बताओ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसको कहते हैं?
So those type of quadrilaterals whose all vertex lies on a same circle, on a single circle.
हाँ गुड। सिंगल वर्ड में बोलने की जरूरत नहीं है। वैसा क्वाड्रिलेटरल जिससे सभी वर्टेक्स Circle पे लाई करें, सिंपल सी बात है भाई, तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की पहला थ्योरम हमने देखा था, या प्रॉपर्टी भी कह सकते हैं कि उनके अपोजिट एंगल का सम जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो ये पहला थ्योरम 10.11 था कि अगर कोई साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, लेट से ये Circle है, इस Circle पर कोई हमने क्या बनाया, एक क्वाड्रिलेटरल बना दिया, तो इसके अपोजिट एंगल कौन कौन से हुए, ये हुआ और ये हुआ, इनका एंगल का सम 180 डिग्री होना चाहिए। ठीक है, थ्योरम 10.12 हमने देखा था, जस्ट इसी का जस्ट इसी का अपोजिट है कि कोई भी क्वाड्रिलेटरल जो Circle के अंदर बना हुआ है, कहाँ है भाई, या Circle के अंदर नहीं बोलेंगे, कोई भी क्वाड्रिलेटरल जो अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री हो जाए, कोई भी एक क्वाड्रिलेटरल जिसका अपोजिट एंगल का सम क्या हो जाए, 180 डिग्री हो जाए, वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है। That means उसके सभी वर्टिसेस जो है वो Circle पे लाई करने चाहिए। ये इसका कन्वर्स थ्योरम देखा था। 10.10 को, अच्छा 10.10 को फिर से, अच्छा किसी ने बोला कि 10.10 को फिगर से समझा दीजिए, मैं समझा दे रहा हूँ भाई। देखिए 10.10 ये कहता है, एक्चुअली Circle नहीं है, पहले पहले कहता है कि कोई दो पॉइंट है इस तरह से और कोई दूसरा पॉइंट है जो सेम सेगमेंट पे है, तो ये भाई ये मान लीजिए दूसरे सेगमेंट में और सेम सेगमेंट में ये हमने दो पॉइंट ले लिया, और कह रहा है कि इनको ज्वाइन करने पर जो एंगल बन रहा है, लेट से लेट से ये एंगल एक बना और दूसरा एंगल ये, ये कह रहा है कि ये इस तरह के एंगल बने हुए हैं कि ये दोनों एंगल क्या है, सेम है। तो कह रहा है कि ये एक Circle पे लाई करना चाहिए, यानी चारों जो पॉइंट है वो एक Circle पे लाई करना चाहिए इस तरह से, यानी कि इससे होकर एक Circle गुजर जाना चाहिए। ऐ समझ में, Circle गुजर जाएगा तो अब ये देखने लगोगे कि सेम सेगमेंट वाला कॉन्सेप्ट दिखने लगेगा। ये कुछ इस तरह का हो गया, ठीक है। <clears throat> समझ में आ गया क्या शिखर? ओके चलिए, तो इसी के साथ थ्योरम्स का पार्ट जो रिवीजन जो है वो फिनिश होता है। ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोगों ने किया था क्या? I think किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। If diagonals of a cyclic quadrilateral are diameters, if diagonals of a cyclic quadrilateral are diameters of the circle through the vertices of the quadrilateral, prove that it is a rectangle. सभी लोग ट्राई करो तो पहले दो मिनट का टाइम देते हैं, कैसे अप्रोच करेंगे सिर्फ ये बताओ, ट्राई करके देखिए। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूं। कह रहे कि कोई साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, if the diagonals of a cyclic quadrilateral are diameters of a circle, circle के डायमीटर है, ठीक है, तो कह रहा है कि through the vertices of the quadrilateral, यानी कि ऑब्वियसली भाई डायगोनल ड्रॉ कहाँ से करते हैं? Through the vertices of the quadrilateral से। तो कह रहा है कि और उसके डायगोनल जो है डायमीटर ऑफ the Circle है, डायमीटर ऑफ the Circle है। तो आपको बताना है कि वो जो रेक्टेंगल होगा या साइक्लिक रेक्टेंगल होगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा, वो क्या होगा? एक रेक्टेंगल होगा। ये प्रूफ करना है। ट्राई कीजिए तो सभी लोग। हो गया? कैसे करेंगे शिखर, आप बताओ कैसे अप्रोच करेंगे? अच्छा, रेक्टेंगल दिखाने के लिए, रेक्टेंगल शो करने के लिए क्या-क्या प्रूफ करना पड़ेगा? कौन-कौन बताएगा? Raise your hand, everyone please raise your hand. अगर आपको किसी क्वाड्रिलेटरल को क्या दिखाना है कि वो एक रेक्टेंगल है, तो क्या-क्या क्राइटेरिया शो करना पड़ेगा आपको? हाँ बताइए अनुष्का, क्या-क्या शो करेंगे?
सर पहले तो शो करना पड़ेगा कि उसके जो सारे एंगल्स है वो 90 डिग्री के इक्वल्स होने चाहिए।
गुड, और
और
अपोजिट साइड्स इक्वल हो,
yes sir,
opposite sides equal है, क्योंकि 90 डिग्री होगा तो एक स्क्वायर भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन हमें क्या पर्टिकुलरली रेक्टेंगल शो करना है।
इक्वल हो।
वैसे सभी स्क्वायर एक तरह का रेक्टेंगल ही होता है, तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए क्या क्या करेंगे यहाँ पे, ये पहला वाला साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है, तो Prove that it is a rectangle. तो देखिए लिखा हुआ है, आपको क्या दिया हुआ है, since, since, uh, A B C D is a, is a cyclic, cyclic quadrilateral, ये दिया हुआ है ना, ये दिया हुआ है। देयरफॉर आप ये कह सकते हो क्या कि angle A plus angle C, या लिखने की जरूरत नहीं है इसको, बाद में डायरेक्टली यूज कर लेंगे, ठीक है, डायरेक्टली यूज कर लेंगे। दूसरा आप कह सकते हो कि आपको प्रूव क्या करना है, अ, to prove that, to prove that क्या प्रूव करना है, quadrilateral A B C D D is a, is a rectangle, ठीक है। अच्छा बताइए तो Circle के सेमी Circle से बना एंगल क्या होता है, 180 डिग्री होता है क्या? हाँ, कोई बोल नहीं रहा है भाई, गुड। क्योंकि भाई देखिए डायमीटर है तो ऑब्वियसली ये 180 डिग्री होगा, तो इसका आधा ये 90 डिग्री हो जाए, तो लिखेंगे सिंस, सिंस प्रूफ में since, since angle A, angle A is made by the, by the diameter, by the diameter BD, by the diameter BD, therefore angle A जो होगा this will be 90 degree, ठीक है, ठीक है। Angles subtended, subtended by a semicircle, by a semi diameter एक तरह का सेमी Circle भी होता है, by a semicircle is a right angle, is a right angle हो जाएगा ना भाई? और देखिए अगर ये 90 डिग्री हो गया तो ये क्वाड्रिलेट साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो जस्ट इसका अपोजिट भी क्या होगा, तो सिमिलरली लिख सकते हो। सिमिलरली यही बात आप इसके लिए भी करोगे कि देखिए सिमिलरली बी के बारे में देखेंगे तो बी जो है एसी से मिलकर बना हुआ है और एसी भी एक डायमीटर है, तो एंगल बी भी 180 डिग्री, 90 डिग्री होगा। Similarly angle B equals to angle C equals to angle D equals to 90 degree. किसी को कोई डाउट है क्या भाई? किसी को कोई डाउट है? Everyone please reply. नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए अब क्या कर लोगे, अब इस ट्रायंगल को ले लो, triangle A O B and triangle C O D में, angle, triangle A O B in triangle A O, A O B and D C O D, A O, A O B and C O D, A O B and triangle C O D, C O D में आप बोल सकते हो कि एंगल ए ओ बी जो होगा वो एंगल सी ओ डी के बराबर होगा भाई। ये कैसे होगा, रीजन सभी लोग बताइए तो ये क्यों इक्वल होगा? यानी कि हम कह रहे हैं कि ये वाला एंगल जो है भाई, ये वाला एंगल ए ओ बी, ये इस वाले एंगल के बराबर होगा। ये बात हम क्यों बोल पा रहे हैं?
वर्टिकली अपोजिट है।
एग्जैक्टली वर्टिकली अपोजिट एंगल है भाई। और ये नहीं आयुष, अल्टरनेट अपोजिट एंगल नहीं, वर्टिकली अपोजिट बोलते हैं। और ओ ए जो है, ओ ए वो ओ सी के बराबर होगा क्या? ओ ए जो होगा ओ सी के बराबर होगा, ओ ए जो होगा ओ सी के बराबर होगा एंड ओ बी जो होगा ये ओ डी के बराबर होगा। और ये सभी कैसे बोल पा रहे हैं, क्योंकि ये रेडियाई हैं, ये क्या है, रेडियाई हैं। और यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स है, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो हम कह सकते हैं देयरफॉर ट्रायंगल ए ओ बी ये कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल सी ओ डी के। किस क्राइटेरिया पर? सभी लोग क्राइटेरिया राइट डाउन कीजिए, कोई बोलेगा नहीं, क्राइटेरिया लिखना है सभी को, लिखिए भाई, पूरा क्राइटेरिया का नाम लिखो, वो थ्योरम होगा या एक्सियम होगा, ये सब आपको लिखना है।
Good, by S A S axiom से, रूल नहीं लिखेंगे, वो रूल नहीं है। Good one, by S A S axiom से, साइड एंगल साइड एक्सियम, ठीक है। तो उसी तरह हम अगर दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा ए बी है वो सी डी के बराबर हो जाएगा, और यही वाला कॉन्सेप्ट इस वाले दोनों ट्रायंगल के लिए अप्लाई करेंगे तो बी सी बराबर सी डी हो जाएगा क्या? तो हम लोग लिख सकते हैं सिमिलरली, सिमिलरली बी सी जो है वो सी डी के, सी डी नहीं, बी सी जो है डी ए के बराबर होगा, डी ए के बराबर होगा। तो देख रहे हैं अपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल हो गए क्या? अपोजिट साइड्स, ये वाला साइड इस साइड के बराबर हो गया, बीसी डी ए के बराबर हो गया और एसी डी ए के बराबर हो गया, और each angle is 90 degree. So we can now blindly say therefore this quadrilateral ABCD is a, is a what? Is a rectangle. सभी को समझ में आया भाई? सभी को आया क्या समझ में? क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, ये बहुत सुंदर क्वेश्चन है, इसको भी इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में रख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन है कि if non parallel sides of a trapezium are equal, अगर किसी ट्रेपेजियम के नॉन पैरेलल साइड्स इक्वल दिए हुए हैं तो ट्रेपेजियम जो होगा वो साइक्लिक होगा, ये आपको प्रूफ करना है। अच्छा, साइक्लिक प्रूफ करने के लिए क्या करोगे? What we have to do, uh, what we have to do to consider a, uh, a quadrilateral is cyclic. सभी लोग बताइए तो किसी क्वाड्रिलेटरल को साइक्लिक प्रूफ करने के लिए आप क्या प्रूफ करोगे? वेल डन आयुष। हम क्या करेंगे, अपोजिट एंगल का सम दिखा देंगे कि इस क्वाड्रिलेटरल में 180 डिग्री होगा तो अपने आप साइक्लिक हो जाएगा। तो हमें दिखाना होगा कि इस ट्रेपेजियम का अपोजिट एंगल का जो सम है वो क्या है, वो 180 डिग्री होगा। Sum of opposite opposite angles 180 degree होगा। Opposite pairs of angle is 180 degree नहीं होगा। अपोजिट पेयर्स ऑफ एंगल 180 डिग्री का मतलब हुआ कि ए अगर 180 डिग्री है तो उसका अपोजिट सी भी 180 डिग्री होगा, ऐसा नहीं होता है। दोनों का सम अपोजिट हो, दोनों का सम 180 डिग्री होगा। एक बार इसको ट्राई कीजिए तो सभी लोग ट्राई कर, ट्राई करते हुए कॉपी कौन दिखाएगा बताइए तो।
कौन कौन दिखाएगा अपना कॉपी? अच्छा मैं प्रोसेस पूछ लूँगा, चलिए ट्राई कीजिए सभी लोग। ट्राई कर रहे हो क्या? एक बार कमेंट करके रिप्लाई कर दो तो, ट्राई कर रहे हो कि नहीं? Everyone please reply. Good, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। सभी लोग ट्राई कीजिए। मैं किसी से भी पूछ सकता हूं कि क्या उसने ट्राई किया है, बना है कि नहीं बना है उससे मतलब नहीं है, कैसे ट्राई किया है, कैसे अप्रोच किया है, ये देखना है। फिगर मैं बना दूं क्या एक बार? देखिए फिगर मैं आपके लिए थोड़ा सा इजी कर देता हूं। फिगर कुछ ऐसा होगा कि सपोज कीजिए कि ये एक लाइन है, ये एक दूसरा लाइन है, ये पैरेलल लाइंस हो गए। अब क्या कर रहे हैं, ट्रेपेजियम होने के लिए कह रहे हैं कि ये दोनों इक्वल हैं, यानी कि ये वाला और ये, ये दोनों कह रहा है कि इक्वल हैं। सपोज कीजिए कि ये ए है, बी है, सी है और ये डी है। तो आपको प्रूफ कर देना होगा कि ये ए प्लस सी ये कितना होना चाहिए भाई, 180 डिग्री होना चाहिए। चलिए ट्राई कीजिए। तो <coughs> दूसरा पार्ट यहाँ पे दिया हुआ है कि भाई ये वाला जो साइड है, ये वाला नॉन पैरेलल साइड यही है और ये दोनों नॉन पैरेलल साइड एक दूसरे के इक्वल है, ये दिया हुआ है। नॉन पैरेलल साइड्स क्या है, इक्वल है, ये गिवन है। हाँ अनुष्का बताओ तो कैसे ट्राई कर रहे हो अनुष्का?
Yes sir.
हम्म, कैसे ट्राई कर रहे हो बेटा?
सर क्वाड्रिलेटरल बनाकर हम उसको कंस्ट्रक्ट कर लेंगे, जैसे कि ए बी और डी सी आपने दिया हुआ है, तो यहाँ बी से और डी सी पे एक मतलब लाइन ड्रॉ करेंगे जिससे वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, तो टू पार्ट्स में डिवाइड करके।
परपेंडिकुलर कर रहे हो क्या? मतलब इसे ए से,
नहीं सर, जिससे एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन जाए यहाँ से।
तो उससे क्या निकल जाएगा?
बी।
एंगल तो नहीं आ पाएगा वहां पे, एंगल के बारे में फिर कुछ हो पाएगा? एंगल मेजरमेंट पे सोचो कि एंगल हमें 180 डिग्री दिखाना है, ठीक है, वैसे नहीं होगा। एंगल, एंगल मेजरमेंट में जाएंगे। देखिए क्या करेंगे, एक कंस्ट्रक्शन है यहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा। आप कंस्ट्रक्शन लीजिए ये वाला, ए और बी से, ए और बी से परपेंडिकुलर ड्रॉ। अच्छा हो गया शिखर, आप बताओ तो आपने कैसे किया?
शिखर?
सर जैसे आप ए से परपेंडिकुलर गिरा रहे हैं सर डीसी पर, वैसे ही सर दोनों साइड भी गिरा लेंगे।
हाँ हाँ। गुड। फिर
और सर उन दोनों को सर कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ कर देंगे सर आर एच एस से।
किसको किसको?
सर ए, ट्रायंगल सर जो भी आप नाम लिख दीजिए सर इधर।
ए, इस, इसका नाम क्या देते हैं? एम दे दें, ए एम, और इसका नाम बी एन, यानी कि एम परपेंडिकुलर।
सर यही ट्रायंगल ए एम डी और ट्रायंगल बी एन सी को आर एच एस से कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ कर देंगे।
हाँ, Well done, proof is over. सही है। देखिए भाई, लिखोगे आप अगर लिखना चाहो इसमें तो, कि आपको दिया हुआ है कि let A B C D, A B C D be a trapezium, be a trapezium, trapezium such that, such that कि आपका जो ए डी है, ए डी वो बी सी के बराबर है, ए डी जो है वो बी सी के बराबर है, ठीक है। और चलिए आइए इन कंस्ट्रक्शन प्रूफ क्या करना है, we need to prove that, we need to prove that, prove that ये हमारा क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी यानी trapezium A B C D is cyclic. क्या हो भाई? साइक्लिक हो, साइक्लिक हो। कंस्ट्रक्शन कर लीजिए, construction, draw, draw A M perpendicular to D C, D C and B N, B N perpendicular to ये भी डी सी, दोनों डी सी पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। प्रूफ में चले आएँगे, प्रूफ में कहेंगे in triangle A M D, A M D and triangle B N C, B N C, हम यहाँ से कह सकते हैं कि एंगल ए एम डी जो होगा, ए एम डी वो इक्वल हो जाएगा एंगल बी एन सी के, and this is each of degree 90, each of degree 90, and this can be followed by construction, by construction.
बाय कंस्ट्रक्शन। दूसरा क्या बोलेंगे इसमें कि एडी जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, बीसी के बराबर हो जाएगा। ये पार्ट गिवन है। और तीसरा वाला क्या इक्वल करेंगे बताइए तो, सभी लोग रिप्लाई कीजिए चैट में। अंशु, तीसरा क्या करेंगे इक्वल? अंशु, आयुष, बताइए जल्दी। वेल डन। एएम जो होगा बीएम के बराबर होगा। क्यों भाई? क्योंकि हम जानते हैं डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइन हमेशा कांस्टेंट होता है, तो ये दोनों क्या है, डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस है। एंड आप बोलोगे एएम, एएम जो है वो क्या हो गया, बीएन के बराबर हो गया। लिखेंगे since, since distance between parallel line, distance between parallel lines, parallel lines are equal, are equal, ठीक है, इक्वल होते हैं। तो देखिए ये क्या है, ये 90 डिग्री मिल गया और ये एडी और बीसी हाइपोटेनस की तरह था, तो हाइपोटेनस भी इक्वल हो गया और इसका परपेंडिकुलर हो, इक्वल हो गया। तो हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल, ये ट्रायंगल ए एम डी जो हो गया वो इक्वल हो गया किसके, सॉरी कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल बी एन सी के, बी एन सी के। And this is by Ayush, exam नहीं है R H S, by R H S congruency criteria या congruency rule, by R H S congruency criteria या रूल, ठीक है। हाँ हाँ अनुष्का बोलो, कुछ पूछना है क्या?
सर जैसे आपने ये फर्स्ट, अ, मतलब तरीका बताया, तो मेरा जैसे, अ, हम जो किया है ना कि यहाँ पे बीई मतलब डीसी पे एक बीई लाइन ड्रॉ करेंगे तो ए बी डीई एक पैरेललोग्राम हो जाएगा, फिर बीईसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन जाएगा, तो वहाँ से हम लीनियर पेयर से भी तो सर अपोजिट एंगल फाइंड कर सकते हैं सर, तो वो भी 180 डिग्री हो जाएगा, तो ये तो प्रूफ हो सकता है ना सर कि ये एक ट्रेपेजियम है।
हम्म। आइस, ये आप आई, आइसोसेलस कैसे फिर बोल रहे हो? ये आइसोसेलस ट्रायंगल्स नहीं है, ध्यान रहे।
इस तरह से नहीं करना है सर, जैसे यहाँ से मतलब ड्रॉ कर, हम अपना फिगर दिखाएँ सर।
हाँ हाँ दिखाओ।
आयुष, किसमें कंफ्यूजन हो गया, रूल और एक्सियम में? ये तो ट्रायंगल में ही क्लियर कर लेना चाहिए था, ठीक है। आरएचएस का थ्योरम, आपको आरएचएस थ्योरम को प्रूफ भी करना है, तो समझिए जिस जिस थ्योरम को प्रूफ करना है वो एक्सियम नहीं हो जाए, नहीं होगा। एसएएस को आप प्रूफ नहीं करते हो, ठीक है, उसको एक्टिविटी से हम लोग प्रूफ करते हैं, तो वो क्या है, एक्स, वो एक्सियम है एसएएस वाला, ठीक है। तो ध्यान रहे, यही बेसिक डिफरेंस है। देखो वो गायब हो गई कहाँ, तो चलिए इसको देखते हैं। तो, तो ये भाई, अम, ये क्या हो गया, तो यहाँ से ये दोनों ट्रायंगल जो है गए कॉन्ग्रुएंट हो गए। कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हम इसके किसी भी पार्ट को इक्वल कर सकते हैं। हम कह सकते हैं ये वाला angle, angle A D M और एंगल बी सी एन ये इक्वल हो जाएगा। Therefore we can write, therefore angle A D M, A D M equals to angle, angle B C N. इसको बाई सीपीसीटी बोलेंगे, बाई सीपीसीटी। उस, उस दूसरे पेज पर लिख देते angle A D M, angle A D M is equals to angle B C N. Faraz late कर पढ़ रहे हो क्या? बैठ कर पढ़िए भाई, पढ़ना बैठ के चाहिए, उस तरह से मस्ती वाला बात नहीं है। सिंसियरली पढ़ाई तभी होता है जब आप इस तरह से बैठ कर पढ़ोगे। आप शेयर नहीं कर पाओगे स्क्रीन अनुष्का, आप सिर्फ पिक दिखा पाओगे इस तरह से अपना कैमरा ऑन करके, ठीक है। उसके लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा स्क्रीन शेयर करने के लिए, जो कि मैं नहीं कर रहा। चलिए angle A D M equals angle B C N हो जाएगा, और ये कैसे होगा भाई, बाई सीपीसीटी।
बाई सीपीसीटी, ठीक है। तो ये हो गया। अब आप ये देख सकते हो, पिछले वाले फिगर में चले जाएं कि ये ए बी जो है वो डीसी के पैरेलल है। तो हम जानते हैं क्या कि ये कॉन्सेप्ट आप जानते हो कि अगर कोई पैरेलल लाइंस है, दो पैरेलल लाइन है, इनके बीच कोई ट्रांसवर्सल ड्रॉ आप ड्रॉ करते हो तो ये दोनों कंसेक्यूटिव एंगल का सम जो होता है वो 180 डिग्री का होता है। तो लिख सकते हैं since, since A B is parallel to, क्योंकि ट्राइपेजियम में ये पैरेलल साइड इनको हमने लिया है, ए बी is, नहीं कैमरा ऑन के तो कॉपी वहां पे दिखाओगे तब तो दिखेगा, कॉपी दिखाना पड़ेगा ना कैमरा ऑन करके, उस पे कैमरा के सामने कॉपी रखना पड़ेगा। डीसी के पैरेलल हो जाएगा भाई, ये किसके पैरेलल होगा, डीसी के पैरेलल होगा। एंड, एंड यहां पर ये जो लाइन होगा एडी एक ट्रांसवर्सल होगा, and AD is a transversal, AD is a transversal, क्या होगा, ट्रांसवर्सल होगा। अब जैसे ही ये होगा तो हम कह सकते हैं कंजुगेटिव एंगल, एंग, देयरफॉर एंगल कौन कौन सा भाई, ये कौन सा एंगल होगा, बी ए डी, ये पूरा का पूरा एंगल लेने के लिए ए नहीं लिख सकते हैं सिर्फ, क्योंकि ए लेंगे तो ये वाला लेंगे कि ये वाला लेंगे, कंफ्यूजन है, तो बी ए डी इसका नाम देंगे। तो angle B A D, B A D plus angle, दूसरा एंगल कंजुगेटिव एंगल कौन सा मिलेगा, ये वाला मिल रहा है, ए डी सी बोल दें या A D M, A D M बोल दो, A D M, angle A D M, this is 180 degree. लिख दोगे sum of consecutive interior angle equals to 180 degree. This implies angle B A D, B A D plus angle A D M को हम एंगल ए डी सी भी बोल सकते हैं, A D C, and this is again 180 degree, ठीक है। और एंगल बी ए डी प्लस ये angle A D M, A D M जो ए डी सी के बराबर है वो एंगल बी सी एन के बराबर हो गया, एंगल बी सी एन, यानी कि आपने दिखा दिया B A D, B A D कौन सा है भाई, बी ए डी ये वाला एंगल और बी सी एन ये वाला एंगल, यानी एंगल ए और एंगल सी, ये सम 180 डिग्री आ गया क्या? देखिए यहाँ पे सम इज 180 डिग्री। देयरफॉर अब आप लिख सकते हो कि therefore this quadrilateral A B C D या trapezium A B C D is cyclic. सभी को समझ में आया क्या? Everyone please reply. हाँ शिखर, को इंटीरियर एंगल भी उसको बोलते हैं।
सभी लोग को समझ में आया? अंशु तुम रिप्लाई नहीं कर रही हो। अंशु, am I audible? Okay, reply करते रहिए। आपसे पूछा जा रहा है तो भी आप रिप्लाई नहीं कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए फिर से। चलिए ये तो क्लियर हो गया। इसको देखिए, ये एक लाइन का क्वेश्चन है लेकिन इसको देखना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन सभी लोग देखिए एक बार मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूं। 10.5 का क्वेश्चन नंबर 9 है कि two circles intersect, intersect at point B and C. क्या दिया हुआ है? दो Circle है जो बी और सी पॉइंट पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है भाई। दूसरे उसके बाद कह रहा है थ्रू बी, बी से through B, through B two line segments, दो लाइन सेगमेंट कौन कौन सा भाई? ए बी डी और P B Q, P B Q are drawn to intersect the circles at A D, sorry at A, ठीक है, ए पर इंटरसेक्ट कर रहा है and at D, A comma D, और दूसरा एंड पी एन क्यू, इस पर और इस पर पी एन क्यू। तो प्रूफ करना है कि angle A C P, angle A C P, that means this angle A C P का मतलब this angle, और angle Q C D, Q C D, Q C D is this, ये वाला एंगल इक्वल करना है, ठीक है भाई, ये वाला एंगल इक्वल करना है। तो समझ में आया, कह रहा है कि दो Circle है जो किसी दो पॉइंट बी और सी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, किसी दो पॉइंट बी और सी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब बी से दो लाइन सेगमेंट गुजार रहे हो, कौन कौन सा भाई? ए बी डी और पी बी क्यू। और ए बी डी इस तरह से है कि Circle को, दोनों Circle को, एक को ए पर और दूसरे को डी पर, उसी तरह ये पी बी क्यू जो है एक को पी पर और दूसरे को क्यू पर इंटरसेक्ट करता है। तो आपको दिखाना है कि ये दोनों एंगल कौन क्या है, इक्वल है। सभी लोग ट्राई कीजिए तो एक बार। I think Anushka ने सेंड किया है क्या? ठीक, अनुष्का आपने बीई को इसके बराबर कैसे कर दिया?
सर जब कंस्ट्रक्ट करेंगे तो ये एक पैरेललोग्राम बनेगा और पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं।
कंस्ट्रक्ट करने में पैरेललोग्राम कैसे, मतलब कंस्ट्रक्शन कैसा करना चाह रहे हो आप? आप एक एक साथ बहुत सारा कंस्ट्रक्शन कर रहे हो ना, आप पैरेललोग्राम बना रहे हो, पैरेललोग्राम बनाने के साथ साथ आप ये मान रहे हो कि ये वाला साइड इस साइड के बराबर होगा, बी का लेंथ इसके बराबर होगा, ठीक है। डाउटफुल केस है, हालाँकि प्रूफ देखना पड़ेगा, पूरा प्रूफ सेंड कर दीजिएगा, मैं कंफर्म कर दूँगा बाद में, ठीक है, कि सही है कि गलत है, ठीक, ओके।
ओके सर.
तो ये इक्वल शो करना है, किसी से हुआ क्या? एक लाइन का क्वेश्चन है, सिर्फ ध्यान से इसको देखो, एक लाइन का क्वेश्चन है, सिर्फ ध्यान से इसको देखो, जल्दी से कंफर्म कीजिए तो सभी लोग, सभी लोग ट्राई कर रहे हो क्या? एक बार कंफर्म कर दीजिए, ट्राई कर रहे हैं तो। अंशु, इस बार आपका रिप्लाई आना चाहिए, ठीक है, हो गया। कैसे बेटा बताओ,
Angle ACP is equal to angle ABP, उसको इक्वेशन वन लेट कर लेंगे।
कैसे कैसे एंगल?
ACP is equal to angle ABP.
हाँ, A B P, अच्छा ये दोनों एंगल,
Yes sir.
और दूसरा
Angle Q, angle QCD is equal to angle QBD.
Angle Q B D, कैसे बेटा?
Angles in the same segment of circle are equal.
तो कौन कौन सा सेगमेंट है? अगर मान लीजिए हमने बोला कि ये, आपने बोला ये इक्वल टू एंगल ये, तो ये किस सेगमेंट के रिगार्डिंग ये बात किया आपने? कौन सा सेगमेंट लिया है जिसके ये सेम सेगमेंट में आ गए? ये क्यों इक्वल हुआ? ये दोनों सेम सेगमेंट में है, लेकिन किस सेम सेगमेंट में है? सेगमेंट कौन सा लिया आपने?
Sir, AC.
AC? No no no, देखिए कैसे, अगर सिर्फ इस Circle को कंसीडर करते हैं, बड़े वाले Circle को, बड़े वाले Circle को कंसीडर करते हैं, तो देखिए एपी, अगर एपी लिया आपने, एपी को अगर आपने सेगमेंट माना, तो एपी के, एपी क्या है? माइनर सेगमेंट है और इसके ऊपर मेजर सेगमेंट है, तो ये एपी को अगर एक सेगमेंट मानेंगे तो ये इक्वल एंगल होगा, ठीक है। तो आपका आंसर सही था, लेकिन एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। तो हम लिखेंगे since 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 angle A C P is equals to angle P B Q बोल सकते हैं या A P A B Q P B A sorry Q नहीं पी बी ए और ये कैसे होगा? Angles angles on the same segment same segment of AP AP के सेम सेगमेंट में है भाई, ये लिखना पड़ेगा। उसी तरह सिमिलरली देखिए फिगर थोड़ा सा बस केवल लेंदी है, ये इससे इजी क्वेश्चन इस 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 चैप्टर में थ्योरम 10.5 में नहीं है। अब देखिए डीक्यू को अगर आप एक सेगमेंट मानते हो तो Q C D angle Q C D की जो वैल्यू है वो इक्वल हो जाएगी एंगल डी बी क्यू के, एंगल डी बी क्यू के। ये कैसे भाई? Angles on the segment, same segment of D Q, D Q को आप सेम सेगमेंट मान रहे हो, ठीक है। ऑल्सो, ऑल्सो ये दोनों अब देख रहे हो बी पर ये दोनों एंगल बने हुए हैं, यानी ये एंगल इस वाले एंगल के भी बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं एंगल पी बी क्यू की जो वैल्यू है, पी बी क्यू की जो वैल्यू है वो एंगल डी बी क्यू के बराबर होगी। क्यों भाई? वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये क्या है? वर्टिकली अपोजिट, अपोजिट एंगल्स हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं। तब देखिए ये डी बी क्यू की वैल्यू इसमें रख देंगे, तो इसका नाम वन ले लिया, इसका नाम टू ले लिया, लिख देंगे, हम्म, इसका नाम थ्री ले लिया, थ्री ले लिया। तो हम पहले इसको लिख लेते हैं from, from P B Q, sorry P B A होगा ये, पी बी क्यू नहीं होगा, P B A, P B A, Q नहीं होगा, ये ए हो जाएगा, पी बी ए। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड थर्ड ले लेते हैं, फ्रॉम First and third. First और थर्ड अगर आप ले रहे हो तो आप देख रहे हो कि ये पी बी क्यू की जो वैल्यू है, पी बी क्यू यहाँ पर P B Q, P B A और ए सी पी के बराबर है, यही P B A D B Q के बराबर है। तो हम यहाँ से कह सकते हैं एंगल ए सी पी जो हो जाएगा, ए सी पी ये बराबर हो जाएगा एंगल डी बी क्यू के। इसको फोर मान लीजिए एंड अब क्या कर लीजिए, टू एंड फोर से चलिए, from two and four, two and four आप ये देख सकते हो टू एंड फोर में कि डी बी क्यू जो है वो ए सी पी के बराबर, क्यू सी डी के बराबर है और यही D B Q A C P के बराबर है। तो आप लिख सकते हो कि एंगल ए सी पी ये बराबर हो जाएगा एंगल, एंगल क्यू सी डी के। समझ में आ गया क्या सभी को? ठीक है भाई, तो बहुत इजी क्वेश्चन था, बनना चाहिए था सबसे, बस इसमें ऑब्जर्वेशन इंपॉर्टेंट था। चलिए ये क्वेश्चन कीजिए, इस क्वेश्चन के, ये क्वेश्चन नहीं, पहले यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ये वाला क्वेश्चन कह रहे कि prove that the line of centres of two intersecting circles, of two intersecting circles, of two intersecting circles subtends equal angles at the point of intersection. Question सभी को समझ में आया क्या? कौन एक्सप्लेन करेगा क्वेश्चन को? हाँ शिखर, पिछला वाला तो इजी ही था। Prove that the line of centers of two intersecting circles, two intersecting circles subtend equal angles at the point of intersection.
बिस्तर पे जाएँगे और वो आपके मुँह में या नाक में जाएँगे, that can cause allergy to children.
तो बोले डैंड्रफ से ही ये हो रहा है, पेशानी पे जो बड़ा है, वो बोल ही रहा है डैंड्रफ।
तो वन थिंग कि वो डैंड्रफ नाक।
हाँ बोलिए, कोई कुछ बोल रहा है क्या? अंशु बताओगे कैसे करेंगे इसको? कोई रिप्लाई नहीं कर रहा है भाई। हाँ ऑप्शनल है, ऑप्शनल ही है, ठीक है।
ऑप्शनल है, फिर भी इसको बनाएँगे भाई, ऐसा नहीं कि छोड़ देंगे। इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोग किए हुए हैं तो प्रैक्टिस जरूर कीजिए। देखिए मैं एक तरह से फिगर बना दे रहा हूँ। कह रहा है कि प्रूव दैट द, अच्छा फिगर बना दे रहा हूँ। कह रहा है कि prove that the line of centres of two intersecting circle, दो इंटरसेक्टिंग सर्कल्स हैं, Circle को इंटरसेक्ट कराते हैं पहले। ये एक मान लीजिए Circle हुआ, दूसरा Circle मान लीजिए ये हुआ, इसने यहाँ यहाँ पर ज्वाइन किया हुआ है। तो क्या करेंगे, इसके सेंटर्स होंगे क्या कहीं पे? सपोज कीजिए कि इसका सेंटर ओ है, इसका सेंटर ओ डैश है, और ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे कह रहा है कि subtend equal angles at the point of intersection. Point of intersection पर इक्वल एंगल बनाने का मतलब क्या हुआ कि सॉरी, हम्म, किससे बनाए, इससे बनाते हैं, ठीक है। देखिए एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये है, तो यहाँ से ये बना दिया और यहाँ से इसको ज्वाइन कर दिया। दूसरा इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे जोड़ देते हैं, इसको जोड़ देते हैं, सॉरी सॉरी यही जोड़ देते हैं सीधे। ये दोनों सेंटर्स को, ये, ये क्या है, कह रहा है कि the line of centres of two intersecting circle, दो इंटरसेक्टिंग सर्कल्स का क्या है, ये लाइन ऑफ सेंटर्स है, ठीक है भाई। तो आपको दिखाना है कि ये जो एंगल बना है, कौन कौन सा एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये एंगल इस एंगल के बराबर है। इसका, इसका नाम ले लेते हैं। सपोज कीजिए कि ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, यानी कि मान लीजिए कि जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो Circle का, वो ए, ए एंड बी है, और ओ एंड ओ डैश क्या है इसका, अ, सेंटर्स है। तो वो दिखाना है कि एंगल ओ ए ओ डैश और angle O B B, O dash ये क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। कैसे करोगे?
हाँ शिखर बताओ।
सर ये ओ ए ओ डैश और sir O B O dash एक दो ट्रायंगल बन रहा है सर.
हाँ ठीक है।
Sir O A equal to O B हो जाएगा sir same.
O A equals to O B, good. और
और सर ओ डैश और O A equal to O dash O B हो जाएगा सर.
मतलब, ओ ए dash A और O dash B, good.
Yes sir, equal to O O dash O B
और ये तो दोनों में कॉमन है, गुड वन।
sir. और sir angle A B sir E C P C T से इक्वल हो जाएगा।
नहीं एंगल को अभी कहां से, हाँ सीपीसीटी से इक्वल होगा। Thank you. बहुत ही आसान क्वेश्चन है भाई, बस क्या करना है, ये वाला जो साइड है इस साइड के बराबर होगा। कैसे? क्योंकि ये रेडियस होगा, ये साइड इस साइड के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि ये इसका रेडियस होगा। मान लीजिए इसका रेडियस are one है, इसका रेडियस are to है, दोनों का रेडियस सेम नहीं होगा भाई, तो ये ध्यान रहे, ये नहीं कि दोनों का रेडियस सेम मान के बना देंगे, ऐसा नहीं करेंगे। तो लिखेंगे in triangle, in triangle O A O dash and triangle O B O dash में क्या हो जाएगा भाई, ओ ए हमारा इक्वल हो जाएगा ओ बी के and this is equals to R one. मान लेंगे कि let C, let C, let C one O R one and C two O dash R two be two circles, be two circles, circles intersecting at, intersecting at A and B, intersecting at A and B, इस तरह से लिख लेंगे, ठीक है। और आप लिखोगे दूसरा यहाँ पे पॉइंट लिखोगे कि O डैश ए की वैल्यू ओ डैश बी के बराबर होगी and this is something like R two, और ये आपको ओ ओ डैश जो होगा वो ओ डैश ओ से कॉमन मिल जाएगा। ये क्या हो जाएगा, कॉमन मिल जाएगा। जैसे ही ये कॉमन मिला दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, किसी भी कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट को इक्वल कर देंगे। Therefore angle O A O dash बराबर हो जाएगा angle O B O dash के, ठीक है भाई, बाई सीपीसीटी, बाई सीपीसीटी। और ये ट्रिपल एस क्राइटेरिया से क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रिपल एस क्राइटेरिया से। दूसरा क्वेश्चन बनाइए और आपका छुट्टी हो जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टू बना लीजिए आप लोग, या सवा पांच तक है ना। क्वेश्चन नंबर टू बनाइए, ये सबसे बनना चाहिए भाई।
क्वेश्चन नंबर टू जो है वो सबसे बनना चाहिए। कह रहे हैं कि दो कॉर्ड है जिनके A B and C D, दोनों के लेंथ, एक का लेंथ है फाइव सेंटीमीटर, दूसरे का लेंथ है eleven centimetre respectively of a circle, किसी Circle के, and parallel to each other, दोनों एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, और साथ ही साथ कह रहा है कि वो सेंटर के अपोजिट साइड में है भाई, तो सेंटर के सेम साइड में मत लीजिएगा। कह रहा है कि if the distance between A B and C D is six centimetre, तो आपको फाइंड आउट करना है कि radius of that circle is what, radius of the circle क्या होगा, रेडियस ऑफ the Circle क्या होगा, ये आपको प्रूफ करना है। इसको प्रूफ नहीं करना है भाई, ये ध्यान रहे, इसको प्रूफ नहीं करना है, इसमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कितने लोगों को लगता है कि उन्होंने फिगर बना लिया है? राइट, यस और नो? फिगर कितने लोगों ने बनाया अभी इसका? विनायक ने बना लिया, और बस विनायक ने। अंशु आपने नहीं बनाया क्या? अंशु, अनुष्का, आयुष, फराज, शिखर, कोई बोल नहीं रहा है भाई। देखिए कुछ ऐसा होगा फिगर, फिगर मैं आपको ये बता दूं, फिगर डन। देखिए ये मान लीजिए सेंटर है, कह रहे कि जो आपके कॉर्ड है वो क्या है, पैरेलल है और सेंटर के अपोजिट साइड में है, पैरेलल है और सेंटर के अपोजिट साइड में एक का लेंथ है फाइव, तो इसको हम फाइव ले ले रहे हैं, और दूसरे का लेंथ है इलेवन, तो ये इलेवन ले ले रहे हैं, इलेवन दिख रहा है ये, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस सेंटर से होके गुजार देते हैं भाई, तो जब सेंटर से होके गुजारेंगे तो ऑब्वियसली ये सेंटर से हमने ले लिया है तो ये क्या होगा? परपेंडिकुलर भी हो जाएगा इस पे। इस पे भी परपेंडिकुलर होगा, ठीक है? और ये दिया हुआ है हमें सिक्स सेंटीमीटर। और अगर इसको, इसका रेडियस आपको फाइंड आउट करना है, इसका मतलब ये फाइंड आउट करना है, ठीक है? तो देखिए इसका नेमिंग कर देते हैं। ये मान लीजिए ए बी हो गया, ए बी, और ये सी डी हो गया, सी डी। तो ए बी दिया हुआ है टोटल, ए बी जो है गिवन क्या क्या है आपको? गिवन है A B equals to five centimetre, C D equals to eleven centimetre, और दिया हुआ है इसका नाम पी क्यू रख दे, पी रख देते हैं इसका नाम पी, इसका नाम क्यू। ये सेंटर ओ है और पी क्यू दिया हुआ है कितना, डिस्टेंस बिटवीन बोथ कॉर्ड, ये सिक्स सेंटीमीटर दिया हुआ है। कैसे करेंगे ट्राई बताइए तो, कैसे अप्रोच करेंगे? देखिए भाई, कह रहा है कि टोटल लेंथ जो है, टोटल लेंथ वो दिया हुआ पीक्यू का, वो कह रहा है कि कितना है, वो है सिक्स। तो अगर ओ क्यू ओ क्यू को मान लेंगे एक्स, तो ये वाला ओपी जो होगा सिक्स माइनस एक्स हो जाएगा। तो आपको एक डिस्टेंस मान लेना है, लेट लेट जो आपका ओपी है, सॉरी ओ क्यू, ओ क्यू जो है वो आपने मान लिया एक्स, देन आप बोलोगे कि आपके पास जो ओपी मिलने वाला है, ओपी वो हो जाएगा सिक्स माइनस एक्स। अब जान जाते हो, अब चूंकि ये जो ओपी है वो परपेंडिकुलर है एपी पर, ठीक है, सेंटर से कोई भी लाइन गुजारते हैं तो कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ही होता है ना भाई।
हाँ बोलो विनायक, कुछ बोलना चाह रहे हो क्या विनायक? ओके। <coughs> तो आप ये कह सकते हो कि ये ए ओ ओपी जो है ए बी को बाइसेक्ट करेगा, सिंस ओपी परपेंडिकुलर है ए बी के एंड ओ क्यू जो होगा वो परपेंडिकुलर है सी डी के, तो आप ये बोल पाओगे कि देयरफॉर आपके पास जो ए बी मिलने वाला ए पी, ए पी जो मिलने वाला है वो इसका आधा हो जाएगा। ए पी जो होगा हाफ ऑफ ए बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाफ ऑफ ए बी। और ए बी कितना है? फाइव, तो ये फाइव बाई टू हो जाएगा। एंड आप ये बोल पाओगे कि सी क्यू जो होगा, सी क्यू ये भी हाफ ऑफ सी डी हो जाएगा and this is eleven by two हो जाएगा। ठीक है, इलेवन बाई टू। अब आप कहोगे कि in triangle, in right triangle बोलते हैं, in right triangle what A P Q या ए ओ पी में, ए ओ पी में आप ये बोल सकते हो कि ओ ए का जो होल स्क्वायर होगा, ओ ए का होल स्क्वायर, ठीक है, वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ए पी का होल स्क्वायर प्लस किसका होल स्क्वायर? ओ पी का होल स्क्वायर। और अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखो तो ये ओ ए जो है वही तो रेडियस है, इसका मतलब रेडियस का स्क्वायर, are का square equals to A P. A P कितना मिला है? फाइव बाई टू मिला है, तो फाइव बाई टू का होल स्क्वायर प्लस ओपी जो है सिक्स माइनस एक्स है, सिक्स माइनस एक्स का होल स्क्वायर। इसको आप इक्वेशन वन मान लीजिए। Similarly in right triangle, in right triangle what C O Q, C O Q में आप बोल पाओगे कि सी ओ का जो होल स्क्वायर है वो आपको मिलेगा ओ क्यू का whole square plus C Q का होल स्क्वायर। और अगर इसको भी आप ध्यान से देखोगे तो ये आपको मिलने वाला है सी, सी ओ क्या है? आर है, तो आर का whole square equals to O Q, O Q, O Q क्या है? एक्स है, तो एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा, एक्स का होल स्क्वायर और प्लस ये इलेवन बाई टू का होल स्क्वायर। ये इक्वेशन टू हो गया। तो इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड में देखो ये भी आर का होल स्क्वायर है और ये भी आर का होल स्क्वायर। एक बार आर का होल स्क्वायर इतने के बराबर है और दूसरा आर का होल स्क्वायर इतने के बराबर है, तो हम क्या लिख सकते हैं? From first and second, from first and second From first and second, from first and second आप बोल सकते हो कि फाइव बाई टू का whole square plus six minus x का होल स्क्वायर इक्वल्स टू यहाँ पे आपको मिलेगा x square plus eleven by two का whole square, eleven by two का होल स्क्वायर। एक बार चेक कर लेते हैं, ये एक्स स्क्वायर इलेवन फाइव, हाँ सही है, ठीक है। अब देखिए इसका whole square twenty five by four हो गया, प्लस ये A square plus B square पर ब्रेक कर दीजिए तो ए स्क्वायर ये thirty six minus twelve x plus x square हो जाएगा, और इस साइड भी एक्स स्क्वायर आया हुआ है और ये एक सौ पच-, एक सौ इक्कीस बट्टे में चार आ जाएगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, इस ट्वेल्व को इस साइड लेके आ जाइए तो आपको मिलने वाला है twenty five by four plus thirty six minus one twenty one by four equals to आपको मिल जाएगा कितना, ट्वेल्व एक्स। तो आपको मिल जाएगा फोर कॉमन हो गया, सॉरी फोर एलसीएम हो गया, ये हो जाएगा पच्चीस प्लस ये छत्तीस चौका कितना होगा, एक सौ चौवालीस होता है, एक सौ चौवालीस माइनस एक सौ इक्कीस इक्वल्स टू हो जाएगा ट्वेल्व एक्स। ये देखिए एक सौ चौवालीस में से एक सौ इक्कीस घट गया, तेईस बचेगा क्या, तेईस और पच्चीस अड़तालीस हो जाएगा, forty eight divided by four equals to x हो गया, ट्वेल्व एक्स हो गया, तो ये बरचौक अड़तालीस बारह हो गया, बारह इक्वल्स टू बारह एक्स, तो एक्स इक्वल्स टू वन मिल गया, एक्स इक्वल्स टू वन मिल गया। आपको तो रेडियस चाहिए भाई, रेडियस का होल स्क्वायर इसके बराबर था, देखिए यानी कि आर का होल स्क्वायर आपने लिखा है, आर का होल स्क्वायर जो दिया हुआ है वो x square plus one twenty one का one twenty one by four, x square की वैल्यू वन हो गया plus one twenty one by four, four से ये एक सौ पच्चीस डिवाइडेड बाई फोर हो गया, किसके, ये एक्स स्क्वायर के बराबर, सॉरी are का होल स्क्वायर, देयरफॉर are जो हो गया वो 125 का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाई ये कितना हो गया, चार का स्क्वायर रूट टू हो गया। तो देखिए 125 को 25 25 125, five root five divided by two हो गया। क्लियर है क्या सभी को? Is it clear to everyone? Right, yes और नो?
ठीक है, तो चलिए मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, इतने पर ही एंड करते हैं। आप लोग एक बार एक्सरसाइज को खुद से बनाइएगा, कंप्लीट होमवर्क एक बार फिर से यही होमवर्क है और ये आपको सबमिट करना है। ठीक है, ये आपको सबमिट करना है। 10.5 एंड 10.6 भी ट्राई कीजिएगा सभी लोग, ऐसा नहीं कि नहीं प-, नहीं पढ़ना है तो नहीं करेंगे। और इसके एग्जाम्पल्स भी आप लोग सॉल्व कीजिएगा, इस चैप्टर का जो भी एग्जाम्पल है वो जरूर सॉल्व कीजिएगा, अगर नहीं आता है तो क्वेश्चन पूछ सकते हो इससे भी। ठीक है, ओके, थैंक यू। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए चैप्टर के साथ। आज मैं चैप्टर को भी बता दूँगा कौन सा चैप्टर आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, बाय बाय एवरीवन।